हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Chatore Baniye में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक बटन भी दबाइए। तो दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमने थोड़े टाइम पहले Paneer Zafrani की वीडियो डाली थी और हमारे एक व्यूअर हैं अंकित शर्मा, उन्होंने ये रेसिपी ट्राई की है। उनका फीडबैक मैं आपको दिखाना चाहती हूँ और उन्हें हमारी रेसिपी बहुत बहुत पसंद आई है। तो चलिए शुरू करते हैं एक नई और जायकेदार रेसिपी club sandwich. तो दोस्तों, वैसे आपने बहुत तरीके के सैंडविचेस खाए होंगे, बट ये sandwich बहुत ही अलग और बहुत ही डिफरेंट है। I am sure आपने इस तरीके का sandwich ट्राई नहीं किया होगा। ये है club sandwich और इसमें अराउंड थ्री लेयर्स हैं और ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए आपको चाहिए घी दो बड़े चम्मच। जब हमारा घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज दो बारीक कटे हुए। प्याज बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है इसमें। उसके बाद आप डालिए इसमें कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च दो बारीक कटे हुए। शिमला मिर्च के बाद मैंने इसमें डाला है कैबेज यानी पत्ता गोभी एक कप। उसके बाद मैंने इसमें कैरेट डाला है यानी गाजर एक कप। आप वेजिटेबल्स अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, बहुत लोग प्याज नहीं खाते तो वो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फ्लेम लो रखेंगे और अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे। हमें इन्हें ओवर कुक नहीं करना है, इसलिए हम लाइट आंच पे धीरे धीरे मध्य आंच में इसे कुक करेंगे। और करीबन आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है, क्योंकि नमक से जल्दी हमारी सब्जियां सीज जाती हैं। तो मैंने करीबन इसे एक से दो मिनट के लिए चलाया है, आपको भी सिर्फ इतना ही चलाना है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर ढाई सौ ग्राम। तो पनीर इस रेसिपी में बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और पनीर डालने के बाद आप इसे स्लो आंच पे एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ मिक्स नहीं करना है। और अब हम डालेंगे अपने मसाले। तो काली मिर्च डाली है मैंने यहाँ पे करीबन आधा चम्मच। उसके बाद मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऑरिगेनो एक चम्मच। आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ये एकदम ऑप्शनल है। फिर मैंने इसमें डाला है मैगी मसाला। तो थोड़ा सा मैंने इसमें मैगी मसाला डाला है, आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है मैगी मसाला डालना। और ये सब मसाले डाल के आप धीरे-धीरे स्लो आंच में इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। कोई भी चीज़ आपको तेज़ आंच में नहीं बनानी है, क्योंकि हमें ओवर कुक नहीं करना है। तो मैंने देखिए कितने आराम से स्लो आंच पे इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत टेस्टी है, मैं आपको बोलूँगी कि आप सब ज़रूर ज़रूर इसे एक बार ट्राई करिए। अब मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं करीबन आधा चम्मच। आप मिर्च कम खाते हैं तो आप मत डालिए।
टमाटो केचप डाला है मैंने दो टेबलस्पून। टमाटो केचप इसको बहुत अच्छा कलर भी देगा और टेस्ट भी देगा, ठीक है। और अब आप इसे अच्छे से स्लो आंच पे फिर से चला लीजिए, ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना है आपको, स्लो स्लो चलाइए, बहुत अच्छे से देखिए मिक्स हो जाएगा, एकदम हल्का सा लाइट रेडिश कलर आ जाएगा आपका। उसके बाद आप इसे ठंडा कर लीजिए। तो अब मैं करती हूँ ब्रेड टोस्ट। उसके लिए मैंने एक पैन में अराउंड एक चम्मच के करीब बटर डाला है। आप पिघला हुआ बटर भी डाल सकते हैं। मेरा बटर थोड़ा फ्रिज में रखने से टाइट था तो मैंने पहले डाल के उसे पैन में पिघला लिया है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। और उसके ऊपर फिर मैंने एक ब्रेड स्लाइस रखा है, उसे अच्छे से मैं टोस्ट कर लूँगी। आप ये काम ग्रिलर में भी कर सकते हैं, तवे में भी कर सकते हैं, पैन में भी कर सकते हैं, किसी भी तरह जैसे आपको सूटेबल हो आप वैसे अपनी ब्रेड को टोस्ट कर सकते हैं। तो आपको तीन ब्रेड टोस्ट करने हैं। ये मैं आपको एक ब्रेड टोस्ट करके दिखा रही हूँ और दोनों साइड्स टोस्ट करनी है। ये मेरी एक साइड टोस्ट हो जाएगी, उसके बाद मैं दूसरी साइड टोस्ट करूँगी। ओके, ऐसे आपको तीन ब्रेड स्लाइसेस दोनों साइड्स अच्छे से टोस्ट करने हैं। अब देखिए ये मैं दूसरी साइड टोस्ट कर रही हूँ। हाँ, सेम ऐसे ही आपको प्रोसेस फॉलो करना है। देखिए अब ये मैंने ब्रेड पलट दिया ना, दूसरी साइड मैं अच्छे से टोस्ट कर लूँगी। और आपको भी ऐसे प्रेस कर करके ही अच्छा टोस्ट करना है। अगर आप ऐसे प्रेस करेंगे तो एकदम क्रिस्पीनेस आएगी, तो आपको खाने में भी वो एकदम बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी और क्रंची लगेगा, तो काफ़ी अच्छा बन जाएगा आपका। ठीक है, देखिए ये मेरी ब्रेड हो गई है दोनों साइड से अच्छे से टोस्ट। सिमिलरली मैंने three bread bread slice toast कर लिए हैं। एक बार में आपको थ्री ब्रेड स्लाइसेस की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि लेयर sandwich बना रहे हैं ना हम, इसलिए। sandwich बनाना करते हैं शुरू। तो एक टोस्टेड ब्रेड पे हम एकदम ग्रीन चटनी अच्छे से लगा लेंगे और अच्छे से देखिए मैंने फैला लिया है ना ग्रीन चटनी को, आपको भी इसी तरह अपना ग्रीन चटनी इस पे लगानी है। और ग्रीन चटनी लगाने के बाद जो मेरा पेस्ट था, जो मैंने बनाया था ना थोड़ी देर पहले ठंडा करने रखा था, उस पेस्ट को बहुत अच्छी तरीके से मैं अपनी पूरी ब्रेड स्लाइस पे लगा लूँगी। तो कम कम नहीं, अब क्वांटिटी अच्छी लगाइए, तभी आपको बहुत मज़ा और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मेन ये पेस्ट ही होता है, इससे बहुत सही टेस्ट आता है। फिर मैंने दूसरी जो टोस्ट ब्रेड है उसके ऊपर मैंने ग्रीन चटनी लगाई है। देखिए काफ़ी अच्छे से मैं ग्रीन चटनी को लगा रही हूँ, आप भी ऐसी ही लगाइएगा। और फिर क्या करना है आपको, उसको स्लाइस के ऊपर रख देना है, मतलब वो जो पेस्ट है ना उसके ऊपर स्टिक कर देना है। और जो ग्रीन चटनी वाली साइड है उसके ऊपर हम बॉइल्ड पटेटो लगाएंगे। आप भी आलू ऐसे गोल गोल ही काटिए और एक बार में चार रखिए या तीन रखिए, जैसे भी आपको सही लग रहा है, क्योंकि अगर आप चार पीसेस काटेंगे तो इजीली कट हो जाएगा, इसलिए हम चार रखते हैं। आप तीन भी कर सकते हैं, दो भी कर सकते हैं, जैसे भी आप काटेंगे उस हिसाब से। फिर मैंने उसके ऊपर टमाटो लगाए हैं, मतलब टमाटर के चार पीसेस। ये भी आप गोल गोल ही काटना, ऐसा नहीं कि आपने लंबा या छोटा छोटा काट दिया, इसको गोल गोल ही काटिएगा, ठीक है। इस तरीके से आप गोल गोल लगाइए। उसके बाद हम लगाएंगे इसमें अनियन, मतलब प्याज। तो मैंने चार प्याज डाले हैं इसमें। गोल गोल ही मैंने प्याज को काटा है। आप भी इसी तरीके से काटिए, क्योंकि बाहर भी सेम ऐसा ही रहता है club sandwich में और मज़ा आएगा आपको, आप ट्राई करके देखिए। उसके बाद मैं इस पर नमक, ऑरिगेनो ये सब डालूँगी। आपकी मर्ज़ी, आप जो भी मसाला खाना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। मुझे ऑरिगेनो पसंद है और थोड़ा सॉल्ट वगैरह पसंद है तो मैं उस हिसाब से अपने हर्ब्स डाल लेती हूँ। तो मैंने थोड़ा सा इसमें ऑरिगेनो डाल दिया है, ठीक है। और उसके बाद जो लास्ट वाला ब्रेड, हाँ हाँ सो इससे पहले हम चीज़ रह गया हमारा, हाँ तो पहले हम डालेंगे इसमें मोज़रेला चीज़। आपके पास अगर ये चीज़ नहीं है ना तो आपके पास अमूल चीज़ स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। अमूल चीज़ क्यूब रहता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये अवेलेबल था तो मैंने ये ही यूज़ किया है। तो अगर आपको चीज़ नहीं खाना है तो आप चीज़ स्किप कर लीजिए, ज़रूरी भी नहीं है आपको स्किप मतलब खाना ही है, चीज़ लेना ही है, नहीं खाना है तो रहने दीजिए। फिर जो लास्ट वाला टोस्टेड स्लाइस था वो मैंने इसके ऊपर रख दिया है, ओके। अब दोस्तों इसमें मेन चीज़ क्या है कि अब आप इसे काटोगे कैसे, बन तो गया है तो उसके लिए ना हमारा कोई भी मटेरियल नहीं निकले इसलिए मैं चारों साइड्स पे टूथपिक लगा रही हूँ। देखिए मैंने एक साइड पे लगाया, अभी दूसरी और तीसरी फोर्थ साइड चारों पे लगा दिया है अच्छे से, जिससे कि एकदम अंदर तक लगाइएगा, इससे हमारा मटेरियल नहीं निकलेगा जब हम इसे कट करेंगे। लगा दिया है अच्छे से, तो अब हम इसे काटते हैं। देखिए हमने इसे दो पीस में काटा है, आप इसे चार पीस में भी काट सकते हैं क्योंकि चार टूथपिक्स लगाए हैं। देखिए कोई भी मटेरियल हमारा बाहर नहीं निकला, टमाटो वगैरह कुछ बाहर नहीं निकला। और देखिए कितना सुंदर और कितना जायकेदार लग रहा है, वाओ बहुत यम्मी है यार। और thank you for watching our video, और हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए।